हेलो स्टूडेंट्स, आज हम क्वेश्चन आंसर चैनल पर Class 12 हरिवंश राय बच्चन द्वारा लिखित गीत दिन जल्दी जल्दी ढलता है के MCQs करेंगे, जिसका फर्स्ट क्वेश्चन इस प्रकार है। हरिवंश राय बच्चन का जन्म कब हुआ? हरिवंश राय बच्चन का जन्म 1907 में हुआ। Right answer is D. Harivansh Rai Bachchan का जन्म कहाँ हुआ? दिल्ली, कानपुर, जोधपुर, इलाहाबाद। हरिवंश राय बच्चन का जन्म इलाहाबाद में हुआ। Right answer is D. दिन ढलने के साथ बच्चे कहाँ से झांकने लगे होंगे? खिड़की से, छत से, घरों से, नीड़ों से। नीड़ों से झांकने लगते थे। Right answer is D. किसके बच्चे प्रत्याशा में होंगे? कवि के, गाय के, चिड़िया के, शेर के। चिड़िया के बच्चे प्रत्याशा में होंगे। Right answer is C. Harivansh Rai Bachchan किस वाद के प्रवर्तक माने जाते हैं? हरिवंश राय बच्चन हालावाद के प्रवर्तक माने जाते हैं। Right answer is D. किसका ध्यान करके चिड़िया के परों में चंचलता आ जाती है? कौवे का, बाज का। अपने बच्चों का ध्यान करके चिड़िया के परों में चंचलता आ जाती है। Right answer is C. Harivansh Rai Bachchan किस मंत्रालय में हिंदी विशेषज्ञ थे? सूचना मंत्रालय नहीं, गृह मंत्रालय नहीं, रक्षा मंत्रालय भी नहीं। हरिवंश राय बच्चन जी विदेश मंत्रालय में हिंदी विशेषज्ञ थे। Right answer is D. Harivansh Rai Bachchan ji की प्रमुख रचनाएं कौन सी है? मधुशाला भी है, निशा निमंत्रण भी, मधुबाला भी, उपरोक्त सभी। Right answer is D. दिन जल्दी जल्दी ढलता है कविता हरिवंश राय बच्चन के किस काव्य संग्रह से ली गई है? यह कविता निशा निमंत्रण काव्य संग्रह से ली गई है। Right answer is D. बच्चों की याद आते ही चिड़िया क्या करती हैं? कोई भी माँ बच्चों की याद आके रोती नहीं है, सो इतनी तेजी से उड़ के वो अपने नीड़ों तक पहुंचना चाहती हैं कि उनके बच्चे उन्हें याद कर रहे होंगे। Right answer is C. हो ना जाए पथ में रात कहीं, सोचकर जल्दी जल्दी कौन चलता है? पथ में पथिक होता है, पंथी होता है, तो पंथी यही सोचकर जल्दी जल्दी चल रहा है कि कहीं रात ना हो जाए। Right answer is D. दिन जल्दी जल्दी ढलता है कविता में कवि हताश और दुखी क्यों हैं? आर्थिक हानि के कारण, परिवार से बिछुड़ने के कारण। परिवार से बिछुड़ने के कारण कवि हताश और दुखी है। Right answer is B. दिन जल्दी जल्दी ढलता है गीत किस कवि का है? यह गीत हरिवंश राय बच्चन जी का है। Right answer is C. पथ में होने वाली रात की आशंका से कौन भयभीत है? पथ में पंथी है, थका हुआ है और उसे डर लग रहा है कि रात में अंधेरा होने वाला है, तो राइट आंसर इज ए.
Next question, नीड़ का अर्थ क्या है? नीड़ का अर्थ है घोंसला जो पक्षी पेड़ों पर बनाते हैं। Right answer is B. Next question, मुझसे मिलने को कौन विकल, दिन जल्दी जल्दी dhalta hai, गीत का यह प्रश्न उर में क्या भरता है? शिथिलता, चंचलता, विहलता, उपयुक्त सभी। विहलता भरता है। राइट आंसर इज सी. दिन जल्दी जल्दी dhalta hai कविता में दिन का पंथी किसे माना गया है? कवि को, सूर्य को, चिड़िया के प्रत्याशा। सूर्य को माना गया है, दिन में सूर्य उदय होता है। राइट आंसर इज बी. ek geet कविता में समय को कैसा माना गया है? स्थिर, भयानक, तीव्र, परिवर्तनशील। समय हमेशा परिवर्तनशील रहता है, बदलता रहता है। राइट आंसर इज डी. समाज ने कवि के फूट पड़ने को क्या कहा है? आंसू बहाना, छंद बनाना। कवि समाज ने कवि के फूट पड़ने को छंद बनाना कहा है। राइट आंसर इज बी. कवि कैसे संसार को ठुकराता है? ईमानदार, सत्यनिष्ठ, कर्मशील, वैभवशाली। कवि वैभवशाली वैभवशाली संसार को ठुकराता है। राइट आंसर इज डी. संसार के लोग पृथ्वी पर क्या जोड़ते हैं? धर्म, मोक्ष, अर्थ, काम। अर्थ जोड़ते हैं। राइट आंसर इज सी. शीघ्र अपने बच्चों के पास पहुंचने की इच्छा चिड़िया की किस क्रिया से प्रकट होती है? चहचहाने, तेज उड़ने। तेज उड़ने की क्रिया से प्रकट होती है। राइट आंसर इज बी. दिन जल्दी जल्दी dhalta hai गीत में नीड़ों से झांक रहे बच्चों का ध्यान चिड़िया के परों में क्या भरता है? शिथिलता, विकलता, चंचलता, विहलता। चंचलता भरता है। राइट आंसर इज सी. मैं हूँ किसके हित चंचल, दिन जल्दी जल्दी dhalta hai गीत का यह प्रश्न पैरों को कैसा कर देता है? चंचल, शिथिल, विहिल, उपयुक्त। शिथिल कर देता है, क्योंकि कवि कह रहा है कि उसका घर पर कोई इंतजार नहीं करता तो उसके पांव घर जाने को रुकते हैं। राइट आंसर इज बी. कवि किस सुरा का पान करता है? स्नेह, उमंग, उत्साह, द्वेष। कवि स्नेह सुरा का पान करता है। Right answer is A. Next question, कवि कैसा संसार लिए फिरता है? यथार्थ, आदर्श, स्वप्निल, सुखी। कवि स्वप्निल संसार लिए फिरता है। राइट आंसर इज सी. कवि की वाणी कैसी है? मृदुल, कठोर, उग्र, शीतल। कवि की वाणी शीतल है। राइट आंसर इज डी. कवि कैसा संदेश लिए फिरता है? सांत्वना का, बलिदान का, मस्ती का, समर्पण का। मस्ती का। राइट आंसर इज सी. मंजिल भी तो दूर है नहीं, यह विचार किसके मन में आ रहा है? पंथी के, पर्वतारोही के, सैनिक के, खिलाड़ी के। पंथी के मन में आ रहा है। राइट आंसर इज ए. घर जाते हुए कवि के पग शिथिल क्यों जाते हैं? क्योंकि घर पर उसका कोई इंतजार नहीं कर रहा है, इसलिए कवि के पग शिथिल हो जाते हैं। Right answer is A. Harivansh Rai Bachchan का निधन कहाँ हुआ था? दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, इलाहाबाद। मुंबई में हुआ था। Right answer is B.
कवि स्वयं को दुनिया का एक नया क्या मानता है? प्रेमी, दीवाना, परवाना, रक्षक। कवि स्वयं को दुनिया का दीवाना मानता है। राइट आंसर इज बी. कवि अपने रोदन में क्या लिए फिरता है? कवि अपने रोदन में राग लिए फिरता है। राइट आंसर इज ए. कवि किस अवस्था का अनुवाद लिए फिरता है? वृद्ध, प्रौढ़, युवा, किशोर। युवा अवस्था का अनुवाद लिए फिरता है। राइट आंसर इज सी. कवि जीवन में क्या लिए फिरता है? प्यास, आस, उल्लास, प्यार। प्यार लिए फिरता है। राइट आंसर इज डी. कवि किसका भार लिए फिरता है? कवि जग जीवन का भार लिए फिरता है। Right answer is C. Students, आपको यहाँ एक क्वेश्चन दिया जाता है जिसका आंसर आपने कमेंट सेक्शन में देना है। आई होप आपका इस चैप्टर का रिवीजन अच्छे से हो गया होगा। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Bye children.